खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
देखिए पहली बात तो ये जो चुनाव आयोग का जो कार्य है, वो जो कार्य प्रणाली है वो कमिश्नर के सिवाय और अधिकारियों के सिवाय किसी को मालूम नहीं होता है कि कैसे वार्ड रचना होगी। वार्ड रचना होने के बाद में कमिश्नर से जब भी लेटर साइन करके प्लान अगर कलेक्टर ऑफिस जाता है, उसके बाद में फेर बदल के लिए या उसमें ऑब्जेक्शन सजेशन होते हैं, उस समय हम बता सकते हैं कि वार्ड की रचना कैसे की गई है और किस प्रकार से की गई है। अगर इसके पहले ही अगर किसी को पता है तो इलेक्शन कार्य प्रणाली पे ही प्रश्न चिन्ह आ जाएगा। फिर रह गई बात दलित की वार्डों की या दूसरे वार्डों की, हर वार्ड में सभी जाति सभी धर्म के लोग रहते हैं। हम ऐसे नहीं बता सकते हैं कि दलित वार्डों को तोड़ा गया है। अगर तोड़ा गया है और उप महापौर साहब ने अगर ये बताया है, आज मैंने पत्र पेपर में भी पढ़ा है, तो उप महापौर साहब ही इसमें प्रूव कर सकते हैं कि उनको किसने उनकी बातमी दी, कैसे उनको पता चला, किसने उनको खबर दी। अगर ये बात अगर है तो कमिश्नर साहब को मैंने बताया है कि इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए और इसकी इंक्वायरी में आप इसके ऊपर एक अधिकारी नियुक्त होना चाहिए कि ये जो प्लान है, ये प्लान में फेरबदल करके जो उन्होंने जो माहिती पेपर में डाली है कि दलितों के वार्ड तोड़े गए हैं, तो इसके बारे में खबर देने वाले के ऊपर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है कि इलेक्शन कमीशन के आगे कोई भी नहीं है, निवडणूक प्रक्रिया में कोई भी अधिकारी इसमें इंटरफेयर नहीं कर सकता है। और हमें पूरा पूरा भरोसा है कि जो भी कार्य प्रणाली इलेक्शन के प्रति होगी वो निष्पक्षपात होगी, उसमें कोई भी संदेह नहीं है। देखिए, आयुक्त साहब को मैंने बताया है कि पेपर में जो हमने बातचीत पढ़ी है, पेपर में जो आया है, उसके मुतल्लिक मैंने कमिश्नर साहब से बातचीत की कि अगर इसमें कोई सच्चाई है तो वो सच्चाई तक आप पहुंचना चाहिए। अगर इसमें सच्चाई नहीं है तो ये ऐसे झूठे आरोप जो लगाए गए हैं महानगर पालिका के प्रणाली के ऊपर, उसके प्रति भी कार्रवाई होनी चाहिए।